देखो दोस्तों, बात करेंगे कैसे stock के बारे में जो कि टेक्सटाइल कंपनी में काम, टेक्सटाइल सेक्टर्स में काम करता है। लेकिन अगर बात करें ये इतना penny stock है, लेकिन इसकी बुक वैल्यू देखोगे तो इतनी बड़ी है, ठीक है। यहाँ पे मैं बात कर रहा हूँ दस रुपीज़ का stock की और उसकी बुक वैल्यू जो है वो करीब करीब टेन थाउजेंड की बुक वैल्यू है। तो आपको भी क्वेश्चन होगा कि ये क्यों, तो मैं सब कुछ बता देता हूँ क्यों है क्या है। लेकिन जो है उससे पहले हम थोड़ा चार्ट स्ट्रक्चर देख लेते हैं। ये कंपनी जो है काफ़ी टाइम से जो है सिर्फ और सिर्फ जो है बंद पड़ी हुई थी, आप बोल सकते हो बंद पड़ी हुई थी। लेकिन जो है यहाँ पे क्या है कि कोई भी मैनेजमेंट की ओर से अच्छे तरीके से न्यूज़ और अच्छे तरीके से मैनेज जो है नहीं हो रहा था ये कंपनी। तो यहाँ पे अगर देखोगे तो इस कंपनी में जो है मैनेजमेंट जो है वो चेंज हुआ है। मैनेजमेंट चेंज हो रहा है तो क्या होता है, मैनेजमेंट अगर चेंज होता है तो बाकी के जो रूल्स वगैरह होता है, फॉलोअर्स होता है और जो रूल्स और टाइमलाइंस होती है वो सब कुछ जो है चेंज हो जाता है, स्केड्यूल्स चेंज हो जाता है कंपनी के। और जो है यहाँ पे उसकी कैपेसिटी वो जो कर सकती है वो जो है दुगना कर सकती है। एक मैनेजमेंट अगर यहाँ पे देखोगे तो आपको पता ही है कि एक आईटी कंपनी है और एक आईटी कंपनी है। अगर यहाँ पे अगर विप्रो इतना चलता है तो अगर एक, एक ये stock जो है अगर नहीं चलता है तो क्यों नहीं चलता है, क्योंकि यहाँ पे विप्रो का मैनेजमेंट और इसका मैनेजमेंट बहुत ही डिफरेंट लेवल पे है। तो यहाँ पे अगर देखोगे तो वही जो है मैटर करता है कोई भी कंपनी के लिए। यहाँ पे उसका चार्ट स्ट्रक्चर देख लेते हैं तो आपको थोड़ा बहुत आइडिया रह जाएगा कि कंपनी जो है काफ़ी टाइम से जो है इतने लॉन्ग लेवल से जो है यहाँ पे कहाँ पे अभी दौड़ रही है। यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे देखो ये इलेवन रुपीज़ के आसपास आपको देखने को मिल रहा है ये stock. और अगर यहाँ पे देखोगे तो ये जो stock जो है यहाँ पे देख लो ईयर टिल डेट का हम देखें तो यहाँ पे आपको करीब करीब फोर हंड्रेड परसेंट का रिटर्न जो आपको दे रहा है। यहाँ पे अगर देखोगे तो ये stock जो है करीब करीब टू रुपीज़ के आसपास दौड़ रहा था। यहाँ पे देख लो one point fifteen, one point thirty five के अराउंड एट मार्च। और यहाँ पे जो है चेंजेस इसलिए आए हैं, क्यों आए हैं वो भी मैं बता, बता दूंगा कि यहाँ पे मैनेजमेंट जो है मार्च 2021 में जो है वो चेंज हुआ है। यहाँ पे कौन सा मैनेजमेंट है क्या है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। लेकिन यहाँ पे अगर देखोगे तो मैं कौन सी कंपनी के बारे में बात कर रहा हूँ, यहाँ पे देख लो S C L manufacturing company limited के बारे में। यहाँ पे जो एन एस ई में आपको जो है SELMC करके जो है आपको ये stock जो है मिल जाएगा। आपको क्या करना है, यहाँ पे मैं जाता हूँ आपको मैक्स चार्ट दिखा देता हूँ। तो कंपनी देखो कितने अच्छे लेवल पे थी, लेकिन जो है धड़ांग से देख के गिर गई है। यहाँ पे देख लो 2008 की जो बात करें तो ये देख लो 2008, 1 अगस्त 2008 को ये कंपनी जो है करीब करीब आपको 645 के अराउंड जो आपको नज़र आ रही है।
तो ये कंपनी जो है सिक्स फोर्टी फाइव से लेके इसने यहाँ पे अगर देखोगे तो करीब करीब टू रुपीज़ का भी जो है जोन जो है वो दिखा चुकी थी ये कंपनी टू पॉइंट नाइन्टी फाइव का, ठीक है। और यहाँ पे अगर और थोड़ा अगर यहाँ पे देखें तो ये कंपनी जो है काफ़ी टाइम जो है बंद ही पड़ी हुई थी। यहाँ पे देख लो ज़ीरो पॉइंट सिक्सटी, यहाँ पे देख सकते हो आप fifty, fifty five, zero point fifty five तक का लेवल जो है यहाँ पे ये कंपनी दिखा चुकी थी। और यहाँ पे अगर आगे जाओगे तो फोर्टी फाइव का, फोर्टी का लेवल भी दिखा चुकी थी, ज़ीरो पॉइंट फोर्टी, यानी कि चालीस पैसे में ये बिक रही थी। कब? थ्री अप्रैल को। यहाँ पे आप देख सकते हो। अब जो है यहाँ पे कहाँ पे दौड़ रही है कंपनी, यहाँ पे अभी टेन रुपीज़ इलेवन रुपीज़ के आसपास आपको ये कंपनी दिखाई दे रही है। और वो क्यों दिखाई दे रही है वो भी हम देख लेते हैं screener की मदद से। यहाँ पे हम screener दिखा देता हूँ मैं। यहाँ पे अगर देखोगे तो S C L manufacturing limited company में बात कर रहा हूँ। यहाँ पे अगर देखोगे तो ये कंपनी क्या क्या करती है, यहाँ पे देख लो processing and trading of yarn, fabrics, readymade garments and towels. तो ये कंपनी जो है यहाँ पे आपको देख रहा है, दे ही रहा है कि टेक्सटाइल्स कंपनी में जो है ये काम कर रही है। और यहाँ पे जिस तरीके से मैं बात कर रहा था वही देख लो, ये कंपनी की जो प्राइस है वो कितनी है, इलेवन रुपीज़ की भी नहीं है पूरी। और यहाँ पे देख लो उसकी बुक वैल्यू करीब करीब टेन थाउजेंड के अराउंड आपको नज़र आ रही है। तो अगर यहाँ पे आपको इतना डिफरेंस यहाँ पे देखने को मिल रहा है तो यहाँ पे कोई ना कोई रीज़न होगा। तो ये रीज़न वही है, एक ही रीज़न है, वो है मैनेजमेंट का बदलाव। और यहाँ पे अगर देखोगे तो डेप्ट कितना है, थाउजेंड करोड़ का तो डेप्ट है, लेकिन यहाँ पे कोई डरने वाली बात नहीं क्योंकि ये थाउजेंड अभी है, पहले कितना था वो हम देख लेते हैं तो आपको थोड़ा बहुत जो आइडिया रह जाएगा कि मैं किस तरीके से जो है आपको इंडिकेट करना चाह रहा हूँ। तो यहाँ पे देखो अभी आपको कितना दिखाई दे रहा है, यहाँ पे डेप्ट, यहाँ पे देख लो 975 का बोरोइंग आपको दिखाई दे रहा है, लेकिन वो पहले कितना था यहाँ पे आपको पता लग गया। यहाँ पे देख लो 5600 के भी पार था, जो कि अभी कितना है 975 ही है। तो यहाँ पे आप कंपैरेटिवली देखो तो यहाँ पे बहुत ही अच्छे तरीके से जो है यहाँ पे कंपनी जो है यहाँ पे डेप्ट कम कर चुकी है। यहाँ पे थ्री थर्टी, थ्री थाउजेंड के पार ये कंपनी जो है डेप्ट थी, लेकिन यहाँ पे अभी कितनी है यहाँ पे आपको पता लग ही गया। तो बात करें कंपनी के प्रोज और कॉन्स के बारे में, तो यहाँ पे देख लो कंपनी हैज़ रिड्यूस्ड डेप्ट। यहाँ पे देख लो कहाँ बुक वैल्यू है, कहाँ पे दौड़ रही है कंपनी। और एक्सपेक्टेड गिव गुड क्वार्टर और सी ए जी आर देख लो तो 56% का सी ए जी आर आपको दे रही है ये कंपनी। यहाँ पे देख लो company has low leverage ratio और प्रमोटर हैव प्लेज 36%। यहाँ पे ये कोई डरने वाली बात नहीं है क्योंकि मैनेजमेंट चेंज होता है तो थोड़ा बहुत बदलाव भी वही वहाँ पे भी आते हैं। लेकिन यहाँ पे अगर बात करें इसके इंट्रिंसिक वैल्यू की तो ये करीब करीब आपको 20,000 के भी पार आपको नज़र आ रहा है।
यहाँ पे इलेवन रुपीज़ का stock आपको कहाँ पे दिख रहा है? यहाँ पे मेरे हिसाब से तो बहुत ही अच्छे लेवल पे दिख रहा है, क्योंकि यहाँ पे अगर देखोगे तो सिर्फ और सिर्फ प्रोमोटर ही नहीं आए हैं नए। यहाँ पे अगर देखोगे तो डीआईआई वालों ने क्या माल उठाया है। यहाँ पे आप वाले जो कभी थे ही नहीं यहाँ पे पिक्चर में दिसंबर 2020 तक, जो मार्च 2020 से 21 से अभी जो है पिक्चर में आ चुका है। 24 परसेंटेज होल्डिंग जो है यहाँ पे लगाया है एसबीआई ने और कई सारे डीआईआई यानी कि डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर ने। तो यहाँ पे अगर बड़े-बड़े इन्वेस्टर आ रहे हैं मार्च 2021 से, तो यहाँ पे बहुत ही कुछ बदलाव होने वाला है। ऐसी कंपनी को यहाँ पे छोड़ना नहीं चाहिए। यहाँ पे देख लो मार्च 2021 यानी कि अभी भी वक्त है आपको ख़रीदने का। और यहाँ पे आपको पता ही है बुक वैल्यू कहाँ पे है, टेन थाउजेंड के आसपास है और कंपनी की जो प्राइस जो है वो टेन रुपीज़ के भी आसपास आपको नज़र आ रहा है। तो यहाँ पे कहाँ पे टेन रुपीज़ और कहाँ पे टेन थाउजेंड, तो बहुत ही काफ़ी अच्छा डिफरेंस है। और वो भी डीआईआई की इतनी अच्छी खासी बाइंग हो रही है। और ऊपर से यहाँ पे देख लो कि पब्लिक के पास सिक्सटी सिक्स परसेंटेज था, लेकिन अभी जो है यहाँ पे सिक्स परसेंटेज भी नहीं है और करीब करीब ज़ीरो पॉइंट सिक्सटी परसेंटेज भी नहीं है पब्लिक के पास। यहाँ पे जो है पब्लिक के पास से पूरा का पूरा माल जो है ले, ले लिया गया है और जो है डीआई वाले और प्रोमोटर वाले लेके बैठ गए, क्योंकि पता है कि ये इसकी रियल वैल्यू नहीं है। और जब भी पब्लिक के पास माल आना शुरू हो जाएगा तब जो है यहाँ पे जो है थोड़ा बहुत इतना प्राइस बढ़ चुका होगा कि वहाँ पे एंट्री लेना थोड़ा बहुत आपके लिए मुश्किल, यानी कि आपको जो प्रॉब्लम जो है डिसीजन लेने में तक आपको प्रॉब्लम हो सकता है। तो यहाँ पे आपके पास अभी भी मौका है, क्योंकि यहाँ पे अगर देखो, देखोगे तो यहाँ पे फिफ्टी टू वीक का हाई देखो तो इलेवन पॉइंट थ्री दिखाई दे रहा है, लेकिन अभी करंट प्राइस कहाँ पे दौड़ रहा है, सेवन टेन पॉइंट सेवन के आसपास। तो ठीक है, यहाँ पे जो है आपको ऐसी ऐसी गिरावट जब भी होती है यहाँ पे आपको एंट्री करना शुरू कर देना है। यहाँ पे अगर टारगेट और स्टॉप लॉस की बात करें तो मैं आपको बता देता हूँ। तो यहाँ पे देख लो ये जो टारगेट जो है वो आपको कौन सा कौन सा रखना है, यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ। आपको जो है जो टारगेट रखना है वो देख लो यहाँ पे thirty three point thirty nine का, थर्टी से लेकर थर्टी नाइन तक आप जो है यहाँ पे टारगेट लेके चल सकते हो। और स्टॉप लॉस यहाँ पे देख लो तो थ्री पॉइंट थर्टी का, यानी कि आपको करीब करीब अभी से लेके यहाँ पे आपको करीब करीब थर्टी यानी कि थ्री थर्टी परसेंट से लेके यहाँ पे परसेंट तक का रिटर्न जो है आपकी जेब में जाता हुआ नज़र आ जाएगा। और जो है यहाँ पे आपको स्टॉप लॉस कितना लगाना है, सिर्फ और सिर्फ आपको सेवेंटी परसेंट का ही स्टॉप लॉस लगाना है। तो आपके लिए सेवेंटी परसेंट से जो है स्टॉप लॉस से यहाँ पे आपको बहुत ही अच्छा 400% का रिटर्न जो है यहाँ पे आपको मिल रहा है। तो यहाँ पे आने वाले दिनों में आपको जो है लॉन्ग टर्म के लिए जाना है, बिल्कुल भी यहाँ पे आपको शॉर्ट टर्म के लिए नहीं जाना है, बिल्कुल लॉन्ग टर्म के लिए जाओ, आपको मुनाफा होगा। आपको जो है 2-3 साल तक के लिए कंपनी को जो है लेके छोड़ देना चाहिए। ऐसे ऐसे penny stock को लेके छोड़ दो, आपकी जो है लाइफ चेंज हो जाएगी। और आपको जो है कभी भी फिर जो है यहाँ पे जैसे कि राकेश झुनझुनवाला है, बहुत ही ऐसे ऐसे जो अच्छे अच्छे इन्वेस्टर है जो penny stock में इन्वेस्ट कर रहे हैं मैनेजमेंट थ्रू, और जो है यहाँ पे बहुत ही बड़ी जो है वेल्थ करके जो है जा रहे हैं यहाँ पे Share market से। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, इस stock में बिल्कुल इन्वेस्ट करना है, अपना financial advisor से ज़रूर कंसल्ट करें stock को खरीदने से पहले, कोई भी stock को खरीदने से पहले। और जो है यहाँ पे अगर कोई भी stock के बारे में क्वेरी है तो आपको क्या करना है, यहाँ पे कमेंट सेक्शन में बताओ, हम पूरी कोशिश करेंगे आपको जो है जल्द से जल्द जो है वो गाइड कर सके।